तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग ट्वेल्थ क्लास का उर्दू पढ़ने वाले हैं, चैप्टर नंबर 3030, नाम है quarantine. जी हाँ, हाल ही फिलहाल में आए कोरोना महामारी की वजह से आप सभी लोग quarantine नाम के शब्द से परिचित ज़रूर होंगे। quarantine बहुत सारे लोग समझते हैं कि जिस बीमारी की वजह से महामारी फैली हुई है, अगर वो बीमारी किसी इंसान को हो गया है या फिर विदेश से कोई व्यक्ति आ रहा है तो महामारी के समय उसको एक अलग जगह दे दिया जाता है रहने के लिए, तो अलग रहने को quarantine कहते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। Quarantine एक्चुअली में उस जगह को कहा जाता है जिस जगह पर महामारी, जिस बीमारी से महामारी फैली हुई है ना, उस बीमारी से पीड़ित व्यक्ति को रखा जाता है, या फिर विदेश, महामारी के समय विदेश से कोई व्यक्ति आ रहा है तो उसको उस जगह पर रखा जाता है, मतलब जगह का नाम quarantine कहलाता है। ठीक है, तो इस कहानी ध्यान में रखिएगा, चैप्टर नंबर 3030 जिसका नाम है quarantine, ये एक afsana यानी कि कहानी है। और कहानी यानी कि afsana में भी कौन सा afsana, mukhtasar afsana, mukhtasar afsana. Mukhtasar afsana उस तरह के अफसाने को कहते हैं, उस तरह के कहानी को कहते हैं जो शॉर्ट हो, मतलब छोटा सा हो, मुख्तसर हो, मतलब शॉर्ट टाइप स्टोरी। लेकिन अगर आप लोगों के पास ट्वेल्थ क्लास का उर्दू का बुक होगा कहकशां का, तो चैप्टर नंबर 30 निकाल कर देखिएगा quarantine नाम का ये afsana. कहा तो गया है कि ये mukhtasar afsana है, लेकिन है ये afsana 7 पेज का। अगर आप लोग के पास बुक है तो ज़रूर देख लीजिए खोल कर, यकीन नहीं हो रहा है तो। अब 7 पेज का mukhtasar afsana होता है तो बताइए तवील afsana किसे कहते हैं। खैर जो भी हो, इस कहानी को ऐसे समझाऊंगी, भले ही ये तवील की तरह बहुत ही लंबा 7 पेज का दिया गया है कहानी, लेकिन शॉर्ट कट में भी मैं आप लोगों को मुख्तसर ही समझाऊंगी और मुख्तसर में वो, वो इंपॉर्टेंट पॉइंट बता दूंगी ताकि कोई भी पॉइंट इस चैप्टर से छूटे ना, मतलब हर एक एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बता दूंगी ताकि एग्जाम में इस चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन पूछे तो आप लोग छोड़ करना है, हर एक पॉइंट कवर हो जाएगा, हर एक टॉपिक कवर हो जाएगा इस चैप्टर से। मतलब पूरी कहानी एकदम ज़बरदस्त है, कहानी में तो कोई दो राय नहीं है, एकदम ज़बरदस्त कहानी है, अमेजिंग आप बोल सकते हैं, इंटरेस्टिंग। लेकिन हाँ, आप लोग के बुक में थोड़ा लंबा दे दिया गया है, उसी को मैं मुख्तसर करके पढ़ाऊंगी, क्योंकि ये afsana क्या है, मुख्तसर है, तो मुख्तसर पढ़ना ज़रूरी है, तो इसीलिए मुख्तसर करके और जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो हर एक एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बताते चलूँगी ताकि क्वेश्चन पूछे तो छूटे ना आप लोग के एग्जाम में। और इस चीज़ की तो जिम्मेदारी आप लोग मुझ पर छोड़ दें कि एग्ज़ाम में क्वेश्चन छूटेगा नहीं, हर एक चैप्टर से हर एक एक पॉइंट बता देती हूँ, आप लोग को पता होगा। ठीक है, Rajendra singh bedi जो है ना इस चैप्टर के राइटर हैं, यानी कि मुसन्निफ़ कौन हो गए, Rajendra singh bedi. इनके बारे में हम लोग बाद में समझेंगे, सबसे पहले इस कहानी को समझ लेते हैं, जान लेते हैं कहानी है क्या, क्योंकि स्टार्टिंग में ही आप लोगों को कहानी बता दे रही हूँ, इंटरेस्टिंग कहानी है। महामारी को लेकर ये कहानी है। महामारी फैली हुई है तो किस बीमारी से फैली हुई है महामारी, तो प्लेग नाम की बीमारी। प्लेग नाम की बीमारी आप लोग सुने होंगे, चूहों से ये बीमारी फैलती है। जिस तरह कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस से फैला हुआ था, जिसकी वजह से लॉकडाउन वगैरह लगा था, बिल्कुल उसी तरह ये जो महामारी फैली हुई है इस कहानी में, जिस शहर में महामारी फैली हुई है ना, वो कोरोना वायरस नाम की बीमारी से नहीं बल्कि प्लेग नाम की बीमारी की वजह से, एक कोरोना वायरस बीमारी मैं बोल रही हूँ, कोविड नाइन्टीन बीमारी की वजह से नहीं बल्कि प्लेग नाम की बीमारी की वजह से।
कौन सी बीमारी की वजह से महामारी फैली हुई है? तो प्लेग नाम की बीमारी की वजह से शहर में महामारी फैली हुई है। बहुत ही खतरनाक ये बीमारी थी प्लेग नाम की बीमारी, चूहों से फैलने वाली ये बीमारी थी जिसको ब्लेक की बीमारी भी कहते हैं। पूरा शहर में जो है ना हड़कंप मच गया था, चारों तरफ शोर मच गया। सभी लोग जो है ना प्लेग नाम की इस बीमारी का नाम सुनकर ही थर थर कांपने लगते थे। बहुत खतरनाक ये बीमारी था। और इसी प्लेग नाम की बीमारी से लो, जो लोग पीड़ित थे, यानी कि जिनको प्लेग की बीमारी हो गई थी, उनको शहर से दूर एक जगह बनाया गया था, वहीं पर ले जाकर रख दिया जाता था और वहीं पर उन लोगों का इलाज होता था, ठीक है। और उसी को कहा जाता था क्या, उस जगह को quarantine कहा जाता था। यानी कि जिन लोगों को प्लेग की बीमारी हो गई थी, प्लेग से पीड़ित व्यक्तियों को शहर से, गांव से उठा उठा कर ले जाकर quarantine, quarantine में रख दिया जा रहा था और quarantine में ही उनका इलाज होता था और वहीं पर उनका देखभाल, खाना पीना वगैरह सब कुछ होता था, ठीक है। अब ये प्लेग नाम की बीमारी बहुत खतरनाक थी, जितने लगातार इसकी संख्या बढ़ती ही जा रही थी, ठीक है। सभी लोगों को धड़ाधड़ धड़ाधड़ प्लेग की बीमारी हो रही थी। तो जो quarantine नाम का जगह था वहाँ पर बहुत सारे लोग, काफ़ी लोग हो गए थे और इतना खतरनाक था ना कि quarantine नाम का जो जगह था, quarantine में जहाँ पर लोगों को ले जाकर रखा जा रहा था, सभी लोग वहाँ पर प्लेग से पीड़ित व्यक्ति ही थे। और प्लेग से पीड़ित व्यक्ति जो था वो खुद से तो प्लेग से पीड़ित रहता ही था, लेकिन सामने वाले प्लेग से पीड़ित व्यक्ति को दम तोड़ते हुए देखकर वो डर के वजह से खुद दम तोड़ देता था, खुद ही मर जाता था। सोचिए कितना, मतलब प्लेग से तो अब लोग कम डरने लगे थे, इस बीमारी से तो कम डरने लगे थे, सबसे ज़्यादा लोग अब डरना स्टार्ट कर दिए थे उस quarantine नाम के जगह से, क्योंकि अब वहाँ पर डर के वजह से quarantine में कोई नहीं जाता था साफ़ सफाई के लिए। मतलब वहाँ पर झाड़ू पोछा नाली वगैरह साफ़ करना ये सब होना चाहिए ना, खाना वगैरह देना, तो देखभाल करने के लिए या फिर वहाँ पर साफ़ सफाई करने के लिए कोई तो होना चाहिए। लेकिन डर के वजह से quarantine में कोई नहीं जाता था, क्योंकि quarantine में प्लेग से पीड़ित व्यक्ति है, अगर वो व्यक्ति वहाँ जाएगा तो उसको भी प्लेग हो जाएगा, इसलिए कोई नहीं जाता था। उसी तरह कचरा से भरा रहता था quarantine और इतना गंदा हो गया था कि सामने प्लेग से पीड़ित व्यक्तियों को दम तोड़ते हुए, मरते हुए देख दूसरा व्यक्ति भी मर जाता था डर के वजह से। इस तरह हालत हो गई थी, बहुत खतरनाक, ठीक है। स्टार्टिंग में एक नारा था कि ना चूहा ना प्लेग, लेकिन लास्ट में एक और शब्द जोड़ दिया गया, ना quarantine, यानी कि ना चूहा ना प्लेग और ना quarantine, यानी कि ना चूहा रहेगा ना प्लेग की बीमारी होगी और ना ही quarantine जाना पड़ेगा। मतलब quarantine को लेकर जो है ना लोगों के अंदर दहशत बन गई थी। अब लोग प्लेग से कम quarantine से ज़्यादा डर, डरने लगे थे, ठीक है। छोटे छोटे बच्चे भी जो है ना थर थर कांप उठे थे। हर छोटा से छोटा बच्चा समझ गया था कि quarantine क्या होता है, बहुत ख़तरनाक जगह है, ठीक है। अब इतना ख़तरनाक जगह पर एक व्यक्ति ऐसा था ना जो quarantine की साफ़ सफाई करने के लिए हमेशा तत्पर रहता था। यानी कि quarantine वो जो जगह था वहाँ पर साफ़ सफाई करना, झाड़ू वगैरह लगाना, नाली साफ़ करना, ये सारा काम करता था। और उस व्यक्ति का नाम है विलियम भागो, जो कि इस कहानी का मरकज़ी किरदार है। इस महा इस कहानी का मेन हीरो आप बोल सकते हैं, मेन कैरेक्टर, हीरो, मरकज़ी किरदार कौन है? विलियम भागो। विलियम विलियम भागो जो है ना, यही एक ऐसा व्यक्ति है जो quarantine नाम की जगह पर जाता था और वहाँ पर साफ़ सफाई का काम करता था, झाड़ू पोछा वगैरह लगाना, सही मतलब वहाँ पर चीज़ों को साफ़ करना और उसके बाद से नाली वगैरह साफ़ सफाई का काम विलियम भागो करता था। सभी लोग विलियम भागो से पूछते थे कि तुम्हें डर नहीं लगता कि उतने खतरनाक जगह पर जाते हो, जिस जगह पर लोग जाने से थर थर कांपते हैं नाम सुनकर, और तुम वहाँ पर बेधड़क बिना डरे वहाँ पर जाकर और साफ़ सफाई का काम करते हो, ऐसा तुम क्यों करते हो, मतलब तुम्हारे अंदर ये मोटिवेशन कहाँ से आ जाता है? तो विलियम भागो कहता कि देखो, इंसान की सबसे बड़ी जो आप बोल सकते हैं इंसान का सबसे बड़ा धर्म वो है इंसानियत। इंसानियत अंदर अंदर होना चाहिए। हर इंसान को तो एक ना एक दिन मर जाना है, तो क्यों ना अपने ज़िंदगी में अच्छे कर्मों को करके मरे, ताकि जब हम लोग मर जाएं तो हमारा नाम अमर रहे, यानी कि मर के भी हम लोग अमर रहें। इसीलिए हम इंसान हैं और एक इंसान दूसरे इंसान की मदद क्यों नहीं कर सकता है, और एक इंसानियत के नाते मैं quarantine में जाता हूँ, साफ़ सफाई का काम करता हूँ। ठीक है, सभी लोग सुनते थे बात, लेकिन लोगों को कहाँ फ़र्क पड़ने वाला था। मतलब विलियम भागो की बात सुनकर लोगों को भी मोटिवेट होना चाहिए, लोगों को भी जाना चाहिए quarantine में काम करने के लिए, लेकिन बात सुनकर विलियम भागो की लोग चुपचाप हो जाते थे। मतलब कि आप लोग यूँ कह सकते हैं कि विलियम भागो से जो भी व्यक्ति पूछता था कि तुम्हें डर नहीं लगता वहाँ पर जाकर तुम साफ़ सफाई करते हो, तो विलियम भागो सिर्फ इतना कहता कि हम लोग इंसान हैं और हमेशा इंसान को बुरे वक्त में दूसरे इंसान की मदद करनी चाहिए, इंसान के अंदर से इंसानियत ख़त्म नहीं होनी चाहिए, हर इंसान में इंसानियत होनी चाहिए और इंसान का सबसे बड़ा धर्म और कर्म ही है इंसानियत। ठीक है, इसीलिए मैं वहाँ पर जाता हूँ, मुझे भी तो एक दिन मर जाना है, क्या पता मैं कब मर जाऊँ, आज मर जाऊँ, कल मर जाऊँ, कभी भी मेरी मौत कभी भी हो सकती है, तो इसलिए मैं अपनी ज़िंदगी में अच्छे कर्म करके मरूँगा तो मेरा नाम भी होगा। तो इसी वजह से हर रोज़ जाता था विलियम भागो वहाँ पर साफ़ सफाई का काम। और इसको पता था, विलियम भागो को पता था कि ये जो प्लेग नाम की बीमारी है ना, ये और किसी चीज़ से नहीं ख़त्म होगी जड़ से, तो बस साफ़ सफाई की वजह से। मतलब प्लेग की बीमारी को साफ़ सफाई रखकर ही ख़त्म किया जा सकता है। जितना ज़्यादा झाड़ू पोछा वगैरह नाली सफाई का काम यही करता था, क्योंकि ये जानता था कि प्लेग नाम की बीमारी तभी ख़त्म होगी जब साफ़ सफाई रखा जाएगा। तो इसीलिए जाकर वो quarantine में पूरा झाड़ू पोछा वगैरह लगाता, साफ़ सफाई का काम करता। एक दिन हुआ ये कि विलियम भागो की वाइफ को ही, इसकी पत्नी को ही क्या हो गया, प्लेग की बीमारी हो गई। विलियम भागो दौड़ा दौड़ा अपनी पत्नी को लेकर आया डॉक्टर साहब के पास। अच्छा देखिए, एक और बात मैं आप लोगों को बताना भूली गई, उस quarantine में कोई भी डॉक्टर भी इलाज करने के लिए नहीं जाता था, लेकिन थे एक डॉक्टर साहब जो बहादुर थे अपने, आप बोल सकते हैं डॉक्टर का फ़र्ज़ अदा कर रहे थे, यही एक डॉक्टर थे जो इलाज कर रहे थे quarantine में जितने भी मरीज आते थे। तो इन डॉक्टर, ये जो डॉक्टर है ना, इनका नाम याद रखिएगा, रेवरेंड मोन्तलाबे। बहुत ही अजीब व गरीब नाम है, लेकिन इनको, इनका मैं रेवरेंड मोन्तलाबे पूरा नाम से नहीं बुलाऊंगी, मैं इनको डॉक्टर साहिब ही कहूँगी, ठीक है, डॉक्टर साहब ही कहती हूँ, क्योंकि इतना लंबा नाम लूँगी वैसे तो मेरा खुद फास्ट बोलने पर हर इंसान का ज़ुबान जो है ना फिसलता है, तो ये इतना टेढ़ा मेढ़ा नाम है रेवरेंड मोन्तलाबे, बोलते बोलते मैं ही खुद पता नहीं क्या क्या बोल दूँगी, कुछ समझ में नहीं है। रेवरेंड मोन्तलाबे ये कोई नाम होता है? खैर छोड़िए, इसको मैं नहीं बोलूँगी, नाम को नहीं, डायरेक्ट इनको डॉक्टर साहब बोलूँगी, ठीक है। तो डॉक्टर साहब जो थे ना, बहुत ज़्यादा बहादुर थे। यही एक डॉक्टर थे जो कि quarantine में इलाज कर रहे थे, और फिर भी इनके अंदर उस तरह का भावना आ जाता है ना कि हम ही एक हैं डॉक्टर जो इलाज कर रहे हैं quarantine में, और डरते भी थे डॉक्टर कहीं हमको मत हो जाए प्लेग की बीमारी, तो इसीलिए दिन भर ये डॉक्टर मरीजों का इलाज करते थे। ये जो डॉक्टर साहब थे रेवरेंड मोन्तलाबे, दिन भर quarantine में मरीजों का इलाज करते और जब शाम को घर आते थे तो एकदम गरम गरम पानी से गलाले किया करते थे, गरारा बोला जाता है, गरम पानी से गरारे किया करते थे और राम बालक साबुन से हाथ धोते थे एकदम रगड़ रगड़ कर, ताकि जर्म्स वायरस वगैरह जो है ना वो नाक या फिर आँख के ज़रिए शरीर के अंदर एंटर ना करे, ठीक है। तो राम बालक से हाथ धोते, गर्म पानी से गरारे किया करते थे और पेट जला देने वाली कॉफ़ी या फिर ब्रांडी पिया करते थे, पेट जला देने वाली, ताकि अगर गलती से जर्म्स या फिर वायरस नाक या फिर आँख के ज़रिए या फिर जिस भी तरह शरीर के अंदर एंटर कर गया है तो पेट में जाकर वो मर जाए गरम पानी, गरम कॉफ़ी या फिर ब्रांडी पीने की वजह से। तो इनका रोज़ का यही रूटीन था। कभी कभी क्वेश्चन पूछ देता है कि डॉक्टर साहब, सब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछ देता है कि डॉक्टर साहब जो थे quarantine में मरीजों का इलाज करते थे, उनकी रोज़ की आदत कैसी थी। तो याद रखिएगा, डॉक्टर साहब दिन भर मरीजों का इलाज करते, शाम को आते तो गर्म पानी से गरारे करते, राम बालक साहब उनसे हाथ धोते और पेट जला देने वाली कॉफ़ी या फिर ब्रांडी पीते थे। एक दिन डॉक्टर साहब पता है क्या किए थे, ढेर सारा कॉफ़ी ब्रांडी वगैरह पी लिए थे, गरम गरम पेट जलाने वाली तो कॉफ़ी पीते थे, ढेर सारा पी लिए थे एक दिन ब्रांडी। अब ब्रांडी पीकर पूरा मदमस्त हो गए थे। अब उतना पेट जला देने वाली ब्रांडी पियेंगे तो क्या होगा इनके साथ। अब जब ढेर सारा ब्रांडी पी लिए थे तो अजीब सा इनका माइंड हो गया था, दिमाग जो है, दिमाग पर चढ़ गया था गर्मी, उसके साथ इनका नफ्स जो है ना घोड़े की तरह दौड़ने लगा था। ये मतलब इनको अजीब सा महसूस होने लगा, दिमाग कुछ इनका ठीक से काम नहीं, सब कुछ हिलता डुलता नजर आने लगा, ठीक है, और नफ्स घोड़े की तरह दौड़ने लगा। इनको कुछ देर के लिए ऐसा लगा कि मुझको कहीं प्लेग की बीमारी तो नहीं हो गई। डॉक्टर साहब डर गए, डर गए थे पूरा कि कहीं हमको प्लेग की बीमारी तो नहीं ना हो गई। लेकिन जैसे जैसे धीरे धीरे ब्रांडी का नशा उतरा तब इनको महसूस हुआ, अच्छा मैं ज़्यादा ही ब्रांडी पी लिया था जिसकी वजह से ये सब हुआ, मैं भी ज़्यादा ही सोच लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद से ये सब कुछ तो हो गया।
अब जैसा कि मैं आप लोग को बता रही थी कि एक दिन विलियम भागो की वाइफ को क्या हो गया, प्लेग की बीमारी हो गई। विलियम भागो जो है ना दौड़ा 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 डॉक्टर साहब के पास लेकर आया कि डॉक्टर साहब मेरी वाइफ को प्लेग की बीमारी हो गई है, आप हमारी वाइफ को बता बचा लीजिए किससे भी हाल में, आपकी बहुत बड़ी मेहरबानी होगी, प्लीज़ आप हमारी वाइफ को बचा लीजिए डॉक्टर साहब। कौन बोला? विलियम भागो बोला। डॉक्टर साहब बोले कि मैं तुम्हारी वाइफ का इलाज नहीं कर सकता, मुझे माफ़ कर दो, मैं तुम्हारी वाइफ का इलाज नहीं कर सकता हूँ, नहीं बचा सकता हूँ। इसलिए डॉक्टर साहब नहीं बचाए ना, नहीं इलाज किया, क्योंकि इनको लग रहा था कि डॉक्टर मतलब इनको भी प्लेग की बीमारी हो जाएगी, इसीलिए नहीं छू रहे थे विलियम भागो की वाइफ को। और डॉक्टर जो है ना इलाज करने से मना कर दिया और बेचारी विलियम भागो की वाइफ यानी कि पत्नी की मौत हो गई, इंतकाल हो गया। और विलियम भागो का जो छोटा बेटा था वो अपनी माँ के गले से सिमट कर बहुत ज़्यादा रोया था, ज़ोर ज़ोर से रोया था। विलियम भागो की आँख से आंसू भी आ गया था। इसकी वाइफ की मौत हो गई, इसका बेटा अकेला हो गया क्योंकि उसकी माँ का इंतकाल हो गया, विलियम भागो की पत्नी का। ये देखकर जो है ना डॉक्टर को थोड़ा अपने आप पर शर्म महसूस हुआ, काश मैं विलियम भागो की पत्नी का इलाज कर देता, बचा लेता, तो उसका छोटा बेटा इतना नहीं रोता। अब क्या हुआ, अगले दिन डॉक्टर साहब को लगा कि विलियम भागो नहीं आएगा साफ़ सफाई का काम करने के लिए, काम पर नहीं आएगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। विलियम भागो सुबह ही सुबह आकर साफ़ सफाई का काम करने में लग गया था, झाड़ू पोछा वगैरह लगाना, नाली वगैरह साफ़ करना, सड़क पर झाड़ू लगाना, कूड़ा करकट इकट्ठा करके जलाना वगैरह जो भी हो। तो डॉक्टर साहब देखे ना कि विलियम भागो की पत्नी का इंतकाल हो गया, उसके बावजूद भी अगले ही दिन ये काम पर आया है, तो अब इनको और भी ज़्यादा अपने आप पर शर्म आया। लेकिन अब पछताने से क्या फ़ायदा जब चिड़िया चुग गई खेत, मतलब अब क्या फ़ायदा पछताने से जबकि विलियम भागो की पत्नी का इंतकाल ही हो गया। जब विलियम भागो लेकर आया था डॉक्टर साहब के पास तो डॉक्टर साहब तो इंतकाल मना कर दिए थे, तो इंतकाल कर गई, अब कोई फ़ायदा है पछताने से। तो डॉक्टर साहब बेचारे जाकर पूछे विलियम भागो से कि विलियम भागो तुम्हारी पत्नी का तो इंतकाल हो गया, लेकिन फिर भी तुम काम पर आए हो, साफ़ सफाई का काम पर आए हो। तो फिर विलियम भागो पता है क्या बोला, बोला कि देखिए फिर से वो ये वही बात बोला कि इंसान की सबसे बड़ी, सबसे बड़ा धर्म और कर्म होता है इंसानियत। हमारे अंदर इंसानियत है, मैं अपने धर्म और कर्म को कभी नहीं भूलता। एक इंसान दूसरे इंसान की मदद करने के लिए ही बना है, ठीक है। तो इसीलिए मैं अपनी ज़िंदगी में अच्छा कर्म कर रहा हूँ, क्या पता कल मुझे भी प्लेग की बीमारी हो जाए, कल मेरी मौत हो जाए, कभी भी किसी की भी मौत हो सकती है, हो सकता है डॉक्टर साहब आप ही की मौत हो जाए प्लेग की बीमारी से, क्या पता। लेकिन इसीलिए मैं अपनी ज़िंदगी में अच्छे कर्म करके मर रहा हूँ। अगर अच्छे कर्म करके मरूँगा तो मैं मर के भी अमर रहूँगा, ठीक है। तो वही बोला विलियम भागो कि क्या पता डॉक्टर साहब आप ही की मौत हो जाए प्लेग की बीमारी से, या मैं ही मर जाऊँ, कोई भी मर सकता है, तो क्यों ना हम लोग अपनी ज़िंदगी में अच्छे कर्म करके मरे। इसीलिए मैं ये सुबह ही सुबह उठ कर आ गया। तब तो डॉक्टर साहब और भी ज़्यादा शर्मसार हो गए विलियम भागो के सामने। इसी तरह चलता रहा।
चलता रहा। विलियम भागो हमेशा क्या करता था, साफ़ सफाई का। अब तो और भी ज़्यादा दिल से साफ़ सफाई करने लगा, क्योंकि इसकी वाइफ की मौत हो गई थी। दिल से साफ़ सफाई, झाड़ू पोछा वगैरह, quarantine को साफ़ करना और जितना भी शहर का सड़क वगैरह था, झाड़ू लगाना, नाली साफ़ करना, दवाई छिड़कना, हर सारा काम ये करता था। और इसी की मेहनत थी जिसके वजह से प्लेग नाम की बीमारी पर काबू पा लिया गया। यानी कि एक दिन ऐसा आया कि प्लेग नाम की बीमारी जड़ से ख़त्म हो गई। और इसका प्लेग नाम की बीमारी को जड़ से ख़त्म करने का जो सबसे बड़ा श्रेय, सबसे बड़ा योगदान जो था वो विलियम भागो का था। विलियम भागो की वजह से ही प्लेग नाम की बीमारी ख़त्म हुई जड़ से, आप लोग यूँ कह सकते हैं। और जब प्लेग नाम की बीमारी पर काबू पा लिया गया, यानी कि जड़ से ख़त्म हो गई ये बीमारी, तो एक जलसा हुआ, जश्न आप बोल सकते हैं। और उस जश्न में विलियम भागो को, अब किसी को क्या पता था कि किसके वजह से विलियम, सभी लोग तो लग, सभी लोगों को लग रहा था कि डॉक्टर साहब की वजह से क्या हुआ है, प्लेग की बीमारी पर काबू पाया गया है। सभी लोगों को ऐसा ही लग रहा था। और डॉक्टर साहब भी ऐसे ही बोलते थे कि मैंने बचा लिया, मतलब मैं जड़ से ख़त्म किया हूँ प्लेग नाम की बीमारी को, ठीक है। तो सभी लोगों को ऐसा लग रहा था कि डॉक्टर साहब जो है ना प्लेग नाम की बीमारी को जड़ से ख़त्म किए हैं। अब जश्न हुआ तो उस जश्न में डॉक्टर साहब को बुलाया गया, रेवरेंड मुंतलाबे को, और इनकी खूब तारीफ़ हुई, जमकर तारीफ़ हुई कि डॉक्टर साहब आपके वजह से प्लेग नाम की इस बीमारी जिससे, जिसके कारण महामारी फैली हुई थी, इस पर काबू पा लिया गया है। और इस तरह बहुत ज़्यादा तारीफ़ हुई डॉक्टर साहब की। और डॉक्टर साहब जो है ना अपने पोस्ट से ऊपर, मतलब इनको और आगे का ऊपर का पोस्ट दे दिया गया, आप बोल सकते हैं, और ऊपर का ओहदा, लेफ्टिनेंट कर्नल का इनको दर्जा मिल गया। डॉक्टर साहब को क्या बना दिया गया, लेफ्टिनेंट कर्नल बना दिया गया, ठीक है। तो खैर डॉक्टर साहब तो श्रेय कमा लिए, यानी कि जो भी तारीफ़ कमाना था कमा लिए, लोगों के सामने ये हीरो बन गए डॉक्टर साहब। लेकिन देखा जाए तो असली हीरो कौन है, विलियम भागो। विलियम भागो कोने से देख रहा था, डॉक्टर साहब स्पीच दे रहे थे ना कि मैंने, हम सभी ने, हमने काबू पा लिया है क्या प्लेग नाम की बीमारी पर। तो विलियम भागो कोने से देख रहा था। जब डॉक्टर साहब को लेफ्टिनेंट कर्नल का दर्जा मिल गया और उसके बाद से जलसा ख़त्म हो गया, तो जब आ रहे थे डॉक्टर साहब तो विलियम भागो दिख गया जो कोने में खड़ा था। डॉक्टर साहब विलियम भागो को देखकर, इनको स-, इनको सब पता था डॉक्टर साहब को कि विलियम भागो की वजह से ही प्लेग नाम की बीमारी जड़ से ख़त्म हुई है। तो इनको मतलब ऐसे महसूस हुआ अपने आप पर शर्म, बोले कि जाकर डॉक्टर साहब विलियम भागो से बोले कि देखो विलियम भागो, अगर देखा जाए ना तो तुम्हारी वजह से प्लेग नाम की बीमारी जड़ से ख़त्म हुई है, लेकिन अब क्या करें, जो भी होता है ऊपर वाले की मर्ज़ी से होता है, ठीक है, असली श्रेय तुमको जाना चाहिए, लेकिन अब क्या ही किया जा सकता है। और इस तरह जो है ना यहीं पर कहानी का दी एंड हो जाता है। और विलियम भागो उसी तरह नॉर्मल का नॉर्मल है। वैसे तो कहानी का दी एंड ऐसे नहीं होना चाहिए, विलियम भागो को लेफ्टिनेंट कर्नल का दर्जा मिलना चाहिए, लेकिन जो भी हुआ डॉक्टर साहब हीरो बन गए लेकिन अगर देखा जाए तो असली हीरो कौन है? विलियम भागो। यहाँ पर कहानी का दी एंड हो गया। और देखिए कितना कम समय में हम लोग पूरी कहानी समझ लिए और कोई एक्स्ट्रा आप लोगों को नहीं बताया गया आप लोग के बुक में। आप चाहे तो बुक पढ़कर भी देख सकते हैं कहानी को, स्टार्टिंग से 7 पेज का पढ़िएगा, समझ में आ जाएगा। लेकिन जो भी है हर एक एक पॉइंट बता दिया, आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। और हाँ, एक और पॉइंट छूटा है, बीच बीच में एक पादरी साहब आते थे जो कि क्या बोलते हैं, प्लेग नाम की बीमारी से बचने का घरेलू उपाय बताया करते थे। जिस तरह कोरोना महामारी आया था, कोरोना की वजह से महामारी कोविड नाइन्टीन बीमारी की से बचने के लिए जो तरह तरह के घरेलू उपाय बताए जा रहे हैं, डॉक्टर्स वगैरह जो बता रहे थे, सावधानी बरतने के लिए बोल रहे थे, जैसे कि 2 गज दूरी मास्क है ज़रूरी, ठीक है, तुलसी वाला चाय, बहुत सारे डॉक्टर बोल रहे थे तुलसी वाला चाय पीजिए। तो जितने भी हैं घरेलू उपाय बताया जा रहा था, जिस तरह कोविड नाइन्टीन आया था तो बिल्कुल उसी तरह जब प्लेग की बीमारी आई थी तो बीच बीच में कभी कभी पादरी साहब आ जाया करते थे और प्लेग बीमार प्लेग की बीमारी से बचने के लिए उपाय बताया करते थे, घर घरेलू उपाय बताया करते थे। पादरी साहब मतलब आप लोग समझते हैं ना, क्रिश्चियन में होता नहीं है ये बीच में प्लस का सिंबल वाला लॉकेट पहनते, वही आप लोग जानते भी होंगे, फिल्म फिल्म वगैरह में दिखाया भी जाता है, आप लोग देख, देखे भी होंगे। तो वही पादरी साहब आया करते थे जो प्लेग से बचने के लिए ये सावधानी बरतने के लिए लोगों को क्या मोटिवेट करते थे। तो ये हो गया पूरा कहानी। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। कैसे लगा कहानी कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइए। अब चलिए हम लोग Rajendra singh bedi के बारे में जितना भी डिटेल्स दिया गया है उन सभी डिटेल्स को समझ देते हैं, समझ लेते हैं, क्योंकि मुसन्निफ़ यानी कि Rajendra singh bedi से ऐसा तो हो ही नहीं सकता है कि क्वेश्चन ना पूछे, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पूछेगा। तो चलिए इनके बारे में समझते हैं। यहाँ तक तो स्क्रीनशॉट लेने वाला कुछ है नहीं, लेकिन अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब आइए हम लोग फटाफट Rajendra singh bedi के बारे में सारा डिटेल समझ लेते हैं। सबसे पहले आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। स्क्रीनशॉट लेने का मौका मैं दे दे रही हूँ स्टार्टिंग में ही, क्योंकि अगर मैं बोर्ड पर लिखूंगी तो हो सकता है रफ दिखाई दे, रफ टाइप का तो दिखता ही है, इसलिए आई होप आप लोग स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। चलिए समझ लेते हैं फटाफट Rajendra singh bedi के बारे में। बहुत ही अच्छे ये मुसन्निफ़ है और कोई भी चीज़ अगर दिल से लिखी जाती है तो सच में उसमें फीलिंग्स दिखाई देती है और वो चीज़ फेमस हो जाता है। Rajendra singh bedi भी कुछ इसी तरह से थे। देखिए mukhtasar afsana quarantine के ऊपर कितना अच्छा तरीके से लिख दिए थे। और quarantine से याद आ गया, अभी हाल फिलहाल में बहुत तेज़ी से आई फ्लू फैल रहा है, जिसे कंजक्टिवाइटिस भी कहते हैं। इसमें आंखें लाल हो जा रही हैं और आंखों में तेज़ चुभन और दर्द हो रहा है। ये ऐसा इसलिए हुआ ना, आई फ्लू इतने तेज़ी से इसलिए बढ़ रहा है क्योंकि बाढ़ और सुनामी आने की वजह से हवा में नमी आ गई थी, जिसके कारण तरह तरह के बैक्टीरिया और वायरस पनपने लगे, जिस कारण आंखों में आई फ्लू होने लगा, मतलब कंजक्टिवाइटिस, आंखें लाल होकर तेज़ पूरा एक खून की तरह लाल आंख हो जाता है और तेज़ सूज भी जाता है, तेज़ चुभन और दर्द होता है। सबसे ज़्यादा तो सबसे ज़्यादा आजकल दिल्ली में हुआ है, सबसे ज़्यादा दिल्ली में आई फ्लू फैला है। अभी चारों तरफ धीरे धीरे फैल रहा है, इसीलिए मैं आप लोगों को पहले ही सतर्क कर दे रही हूँ, जितना ज़्यादा हो सके आप लोग घर पर रहने की कोशिश करें। बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत आन पड़ने पर ही घर से बाहर निकले, और जब घर से बाहर निकले तो ब्लैक कलर का एक चश्मा आता है, उसको लगाकर तब बाहर जाए, ठीक है। बहुत तेज़ी से अभी मैं जिस क्षेत्र में रह रही हूँ ना, जिस एरिया में, आस पड़ोस में कुछ लोगों को हो गया है। मैं सुबह में उठी और मुझको पता नहीं था कि आई फ्लू इधर भी फैल गया है। अब मैं देख ली एक व्यक्ति का आँख एकदम बहुत सूज गया था और लाल एकदम खून की तरह हो गया, मैं देख कर डर ही गई कहाँ से भूत आ गया। <laughs> तो फिर ये मतलब सावधानी बरतना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप लोग हाथ को साफ़ रखें, गंदी हाथों से आँख को ना छुएं, प्लस जिस तौली से आप लोग मुंह हाथ पोंछते हैं उस तौली को साफ़ सुथरा रखें, अपना तौली किसी दूसरे को ना दो और दूसरे का तौली आप लोग खुद ना यूज़ करें, ठीक है ना। और आँख पर हमेशा पानी मारते रहें, मारते रहें, इस तरह आई फ्लू से सावधानी बरता जा सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं, Rajendra singh bedi के बारे में समझते हैं। इनकी पैदाइश हुई थी 1 सितंबर 1915 ईस्वी को लाहौर में। याद रखिएगा, Rajendra singh bedi की पैदाइश 1 सितंबर 1915 ईस्वी को लाहौर में हुई थी। 1915 ईस्वी में ही ना गांधी जी आए थे इंडिया में, भारत में, हाँ शायद जो भी हो, मतलब 1915 में Rajendra singh bedi की पैदाइश हुई थी, ठीक है। इनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम था हीरा सिंह बेदी और वालिदा जिनका नाम था शिवा देवी। वालिदा जो है ना वो ब्राह्मण खानदान से बिलोंग करती थी और इनके वालिद यानी कि पिताजी हीरा सिंह बेदी ये सिख खानदान से बिलोंग करते थे। तो देखिए इनकी माँ ब्राह्मण खानदान से, इनके पिताजी सिख खानदान से, ठीक है। लेकिन सुनिए सुनिए, शिवा देवी जो है ना यानी कि Rajendra singh bedi की माँ वालिदा, इनको संस्कृत के साथ साथ उर्दू की भी नॉलेज थी, यानी कि उर्दू और संस्कृत दोनों की नॉलेज थी। और मजहबी इनका ख़ानदान था, यानी कि ख़ानदान इनका मजहबी था और बचपन से ही इनके इनको पढ़ने का शौक़ था, किताबें पढ़ने का, क्योंकि इनके घर वाले लोग भी किताबें पढ़ा करते थे। तो देख देख कर आदमी को दिलचस्पी नहीं आ जाता है किताबें पढ़ने में। अब कोई व्यक्ति पैदा हुआ है और उसके घर में सभी लोग सिंगर हैं, तो वो भी जब बच्चा पैदा होगा ना तो स्टार्टिंग से ही सिंगिंग करना स्टार्ट कर देता है, ठीक है, बचपन से ही सिंगिंग करना स्टार्ट कर देता है, वो भी गाता रहता है। बिल्कुल उसी तरह Rajendra singh bedi बचपन से ही किताबें पढ़े पढ़ने लगे, क्योंकि इनका पूरा ख़ानदान के जितने भी लोग थे सभी लोगों को किताबें पढ़ने का बहुत ज़्यादा शौक था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, 1931 ईस्वी में लाहौर से मैट्रिक का इम्तहान पास किए थे। 1931 में लाहौर से, कहाँ से? तो लाहौर से मैट्रिक का एग्ज़ाम पास किए Rajendra singh bedi. और 1933 में डीएवी कॉलेज से ये इंटरमीडिएट किए। और इंटरमीडिएट में जब थे तभी इनकी माँ का यानी कि शिवा देवी का इंतकाल हो गया था, याद रखिएगा। और शिवा देवी का जैसे ही इंतकाल हो गया, ठीक 4-5 साल के बाद इनके वालिद यानी कि हीरा सिंह बेदी का भी इंतकाल हो गया, ठीक है। इंटर देखिए इंटरमीडिएट किया, फिर बीए दाखिला लिए, फिर बीए में बीए में लिखना भूल गई, अच्छा यहाँ पर मैं आप लोग लिख लीजिएगा अपने हिसाब से, ठीक है। तो जब 1933 ईस्वी में ये इंटरमीडिएट पास कर लिए तो इन्होंने बीए में एडमिशन ले लिया। तब तक तो इनके वालिद ज़िंदा थे, मतलब उनकी मौत नहीं हुई थी, इंटरमीडिएट में थे तो इनकी माँ का इंतकाल हुआ था, अभी इनके पिताजी ज़िंदा थे। तो जब ये बीए में दाखिला लिए थे, एडमिशन लिए थे, तो इनके वालिद बोले कि तुम जाओ और पोस्ट ऑफिस में क्लर्क के पोस्ट पर काम करो। तो अपने वालिद का बात मानते हुए Rajendra singh bedi पोस्ट ऑफिस में क्लर्की का काम करने लगे, क्लर्क बन गए, ठीक है। और ये मतलब अपने वालिद और वालिदा यानी कि वालिदीन की बहुत ज़्यादा खिदमत किए थे, अपने वालिदीन की बातों को मानते थे। ऐसा लड़का आजकल कहाँ देखने को मिल रहा है जो अपने वालिदीन की बातों को माने, ठीक है। कोई भी मतलब आजकल ऐसे लड़के और लड़कियां हो गई हैं कि अपने वालिद और वालिदा की बात ही नहीं मानते।
सोचिए Rajendra singh bedi कितने महान व्यक्ति थे कि अपने वालिदैन का बात मानते थे, उनकी बहुत ज़्यादा खिदमत किए थे, लेकिन अफसोस इस बात का था कि बचपन में ही वालिदैन का उनका इंतकाल हो गया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन हाँ, एक बात, जिसके ज़िंदगी में माता पिता है ना, उसका ज़िंदगी समझिए कि खुशहाल है। और कुछ लोग होते हैं जो अपने माता पिता की रिस्पेक्ट नहीं करते हैं, सबसे बड़े बेवकूफ़ और गधे वही होते हैं। माता पिता की अहमियत उस व्यक्ति से जाकर पूछिए जिसके पास माता पिता नहीं है, वो बताएंगे कि माता पिता की क्या अहमियत होती है, क्या भूमिका होती है। ठीक है, माता पिता जैसा प्यार ना आपको इस दुनिया में कहीं नहीं मिल सकता है। माता पिता जो होते हैं ना, अपनी माँ जो होती है ना, बिना लालच बिना फ़ायदा के सिर्फ आपकी भलाई सोचती है, आपके बारे में कभी बुरा सोच ही नहीं सकती है। इसीलिए माता पिता को छोड़कर आप लोग किसी पर भी विश्वास नहीं कीजिएगा, जो विश्वास करे और सबसे बड़ा बेवकूफ़। चलिए आगे बढ़ते हैं। उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में Rajendra singh bedi की शादी हो गई। लड़की का नाम था सोमावती। क्या नाम था? सोमावती। तो सोमावती से शादी हो गई उन्नीस सौ चौंतीस में Rajendra singh bedi की। लेकिन जैसे ही शादी हुई, Rajendra singh bedi जो है ना, अपनी बीवी का नाम बदलकर क्या रख दिए, सोमावती से नाम बदलकर सतवंत कौर रख दिए। ठीक है, याद रखिएगा, ये तो क्वेश्चन नहीं पूछा गया लेकिन हो सकता है कि पूछ दे। अदबी ज़िंदगी का आगाज़ सत्रह से अट्ठारह बरस की उम्र में हो गया था, यानी कि आप बोल सकते हैं अदबी ज़िंदगी का आगाज़ यानी कि शुरुआत सत्रह से अठारह बरस के हुए थे साल के, तभी से ये लिखना पढ़ना मतलब ये राइटर का काम करना स्टार्ट कर दिए थे। ठीक है, इब्तदा में यानी कि शुरुआत में, इब्तदा का मतलब समझिए शुरुआत, शुरुआत में अंग्रेज़ी में नज़में लिखा करते थे, इंग्लिश में नज़्म यानी कि पोएम कविता लिखते थे, और उर्दू व पंजाबी में afsana लिखा करते थे। उर्दू व पंजाबी लैंग्वेज में ये कहानी लिखा करते थे। तो स्टार्टिंग में ये काम करते थे, अंग्रेज़ी में नज़्म, उर्दू और पंजाबी में अफसाने लिखते थे। ठीक है, तालिब इल्मी के ज़माने में यानी कि स्टूडेंट लाइफ में सत्रह अठारह साल की उम्र में तो इनकी अदबी ज़िंदगी का आगाज़ हुआ। ठीक है, यानी कि तालिब इल्मी के ज़माने उस वक्त ये पढ़ ही रहे थे, तभी ये राइटर लिखने का ये नज़्म वगैरह और afsana वगैरह लिखने का काम स्टार्ट कर दिए थे। तो तालिब इल्मी के ज़माने में यानी कि स्टूडेंट लाइफ, तालिब इल्मी के ज़माने का मतलब क्या, स्टूडेंट लाइफ में Rajendra singh bedi जो है ना वो मोहसिन लाहौरी लिखा करते थे। ये नज़्म लिखते थे, नज़्म के लास्ट में एक नाम, खास नाम यूज़ करना ज़रूरी है, तो ये कौन सा नाम यूज़ करते थे, मोहसिन लाहौरी। याद रखना है, ये क्वेश्चन पूछ दिया था कि तालिब इल्मी के ज़माने में Rajendra singh bedi क्या लिखते थे, ऑप्शन में दिया था मोहसिन लाहौरी। जितना भी बोर्ड पर लिखी हूँ ना, हर एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ये ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ यही आप लोग याद रखेंगे, हर एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है। इनका एक रिसाला भी था, पत्रिका बोल सकते हैं, नाम था सारंग। मुलाजमत ये करने लगे डाक खाने में उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में। उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में ये जॉब किए थे कहाँ पर, डाक खाने में। और फिर छः माह तक दिल्ली के पब्लिसिटी डिपार्टमेंट पर ऑल इंडिया, एक मिनट रुक जाइए बता रही हूँ, डाक खाने में उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में ये जॉब किए थे कहाँ पर, डाक खाने में, याद रखिएगा। उसके बाद से ये जॉब छोड़ दिए, डाक खाने वाला जॉब जो है ना छोड़ दिए, और छः माह तक यानी कि छः महीने तक ये दिल्ली के पब्लिसिटी डिपार्टमेंट में ये काम किए थे, उससे जुड़े रहे, वहाँ पर जॉब करते रहे। और फिर छः महीना के बाद पब्लिसिटी डिपार्टमेंट को भी ये छोड़ दिए और फिर ऑल इंडिया रेडियो में काम करने लगे। ठीक है, और फिर ऑल इंडिया रेडियो को भी छोड़ दिए थे उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में ये संगम पब्लिशर्स लिमिटेड डिपार्टमेंट की खुद स्थापना कर दिए। ठीक है, और उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में जम्मू रेडियो स्टेशन का डायरेक्टर बन गए। जरा आप लोग यहाँ पर ध्यान से समझ लीजिए, 1946 में Rajendra singh bedi कौन से डिपार्टमेंट की स्थापना किए थे? संगम पब्लिशर्स लिमिटेड। याद रखना है, जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे टिक कर देना है धीरे से। लेकिन एक और बात याद रखिएगा, उस वक्त भारत को देखिए 1946 की बात है ना, यानी कि 1946 और 47 हम लोग का भारत देश आज़ाद हुआ था 47 में, 1947। तो Rajendra singh bedi जो है ना, उस वक्त भारत में आज़ादी, भारत को आज़ादी दिलाने को लेकर बगावत चल रहा था। तो उस वक्त Rajendra singh bedi अपने भाई हरबंस सिंह बेदी के पास गए थे, जो कि उनके भाई रोपड़ में रहा करते थे। यानी कि Rajendra singh bedi अपने भाई हरबंस सिंह बेदी के पास गए थे रोपड़, रोपड़ में गए थे। और फिर रोपड़ से आए शिमला, और शिमला से फिर वापस आ गए 1948 ईस्वी में जम्मू में। और 1948 में जम्मू रेडियो स्टेशन के डायरेक्टर ये बन गए थे, जम्मू रेडियो स्टेशन के ये डायरेक्टर बन गए थे, ठीक है। 1949 में वापस आकर बम्बई चले गए, यानी कि जम्मू रेडियो स्टेशन में जो डायरेक्टर के पोस्ट पर ये काम कर रहे थे 1948 में, ठीक है, एक साल के बाद 1949 में वो वापस आ गए, मतलब उस जॉब को छोड़ दिए। देखिए बहुत सारा जॉब छोड़े हैं। स्टार्टिंग में ये पोस्ट ऑफिस में क्लर्क का जॉब छोड़े थे, उसके बाद से ये देखिए किधर गया, मैं इधर लिखी थी, डाक खाने में जॉब कर रहे थे, फिर उसको छोड़ दिए, फिर 6 महीने तक पब्लिसिटी डिपार्टमेंट में काम किए, फिर इसको छोड़ दिए, ऑल इंडिया रेडियो स्टेशन में काम किए थे, उसको छोड़ दिए, संगम पब्लिशर्स लिमिटेड की स्थापना किए थे, हाँ ये डिपार्टमेंट ठीक है, लेकिन जम्मू रेडियो स्टेशन में ये डायरेक्टर के पोस्ट पर काम कर रहे थे, एक साल में इसको भी छोड़ दिए। और 1949 में वापस आकर बम्बई चले गए और बम्बई में ही जाकर रहने लगे, समझिए कि मुस्तकिल क़याम कर वहीं पर रह गए, ठीक है। अब देखिए इनको कौन कौन सा अवार्ड मिला। सबसे पहले तो इनको पद्मश्री का खिताब मिला था, साहित्य अकेडमी अवार्ड और मोदी गालिब अवार्ड, ये जितना भी अवार्ड है Rajendra singh bedi को मिला था। प्लस 1979, 1979 में फालिज का हमला हुआ और इंतकाल 11 नवंबर उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी को। देखिए 1979 यानी कि उन्नीस सौ उनासी, उनासी ही ना पढ़ा जाता है, जी हाँ, उनासी में फालिज का हमला हुआ इन पर, और ठीक उन्नीस सौ उनासी, अस्सी, इक्यासी, बयासी, तिरासी, चौरासी, 5 साल के बाद 11 नवंबर उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी को इनका इंतकाल हो गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अफसानवी मजमुए यानी कि इनकी कहानी का किताब का नाम याद रखिएगा, क्योंकि क्वेश्चन पूछ देता है कि दर्ज ज़ैल में से कौन Rajendra singh bedi का अफसानवी मजमुआ नहीं है। इनमें से कोई 3 उठा कर देगा, लेकिन एक ऐसे ऑप्शन में एक ऐसे किताब का नाम दे देगा जो कि Rajendra singh bedi का नहीं है। तो याद रखिएगा इनके अफसानवी मजमुआ का नाम यानी कि अफसाना कहानी की किताब का नाम। पहला है दानो दाम, दूसरा है गरहन, तीसरा है कोकजली, चौथा है अपने दुख मुझे दे दो, पांचवा है हाथ हमारे कलम हुए, और छठा है मुक्ति बोध वगैरह वगैरह। ढेर सारे इनकी अफसानवी मजमुए हैं। ड्रामों का भी मजमुआ याद रखिएगा, यानी कि ड्रामा का किताब, ड्रामा का किताब इनकी 2 दिया गया है बुक में, बेजान चीज़ें और सात खेल, ये 2 ड्रामा का किताब लिखे थे Rajendra singh bedi, काफ़ी ये फेमस है। और इनका एक नावल्ट, ये तो बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, समझिए कि ये वीवीआई क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाने वाला।
एक चादर मैली सी। क्वेश्चन पूछता है कि Rajendra singh bedi के एक नावल का नाम क्या है। ऑप्शन में जिस ऑप्शन में दिखाई दे एक चादर मैली सी, उसको धीरे से टिक कर देना है, मज़ा आ जाता है। ये क्वेश्चन बार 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 रिपीट होता है, ठीक है। तो ये हो गया Rajendra singh bedi के बारे में सारा डिटेल्स जो आप लोगों के बुक में दिया गया था। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो अगर समझ में आया है तो कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं कि हाँ मुझे हर एक एक पॉइंट समझ में आया है। अगर कोई डाउट भी है तो भी कमेंट में लिखकर ज़रूर पूछ लीजिए, लीजिएगा, ताकि अगले वीडियो में मैं उस कन्फ्यूजन को क्लियर कर दूँ, उस डाउट को क्लियर कर दूँ। प्लस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूँ ना, समझ में आया है, वीडियो अच्छा लगा है, लाइक ज़रूर करें, लाइक करके जाएँ। प्लस आप लोग वीडियो को शेयर करें, आप लोग के कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं दबा कर शेयर कर दें। अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।